अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ आलू और parwal से बनाई हुई रेसिपी, जिसको हम बिल्कुल नए तरीके से बना के तैयार करेंगे। और तीन इसमें ख़ास चीज़ें हम शामिल करेंगे जिससे इसके स्वाद को चार गुना बढ़ा देगी। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले parwal को काट के फ्राई होने के लिए डाल दिया है और कढ़ाई को एक मैंने चढ़ा दिया है गैस पे। उस पर मैंने एक चम्मच काजू डाला है, ये लगभग सात से आठ काजू होंगे। और इसमें दो चम्मच हम खसखस डाल देंगे, दो चम्मच इसमें हम नारियल का बुरादा डाल देंगे और इसको मीडियम फ्लेम पे हम भून लेंगे बिना तेल और बिना घी के। ऐसे कढ़ाई गरम करके तीनों चीज़ों को डाल के और हल्का सा इसको भून लीजिएगा। हल्का कलर चेंज करना है, इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, बस पाँच मिनट भून लीजिएगा। उसके बाद से इनको हम निकाल लेंगे। देखिए तब तक ये फ्राई भी हो चुका है पटल, इसको निकाल लेते हैं हम और उसी तेल में आलू डाल के इसको फ्राई कर लेंगे, भून लेंगे थोड़ा सा। इसका भी कलर हम चेंज होने तक बस भूनेंगे। और ये हल्का सा कलर इसमें चेंज हो गया है, इसको भी निकाल लेते हैं हम बाहर। और एक चम्मच मैंने कढ़ाई में तेल को डाल दिया है और उसमें हम सरसों डाल देंगे थोड़ा सा, आधा चम्मच, और दो साबुत लाल मिर्च डाल देंगे और थोड़ा सा कढ़ी पत्ता डाल दीजिएगा जिससे टेस्ट अच्छा आता है। हल्का सा दो मिनट इसको भुनने के बाद इसमें बारीक काटा हुआ प्याज डाल देंगे, दो बारीक चॉप कर लीजिएगा प्याज को छोटे छोटे, और तेल में डाल के इसको हम अब भुनेंगे। और इसको गोल्डन कलर का भुनना है, हल्का पिंक कलर का प्याज हो जाए उतना भुनना है। ये देखिए दो मीडियम साइज के टमाटर और उसमें हरी मिर्च दो मैंने डाल दिया है और थोड़ा सा पानी डाल के इसका पेस्ट बना लेंगे। और प्याज देखिए तब तक हल्का गोल्डन कलर का हो गया है। बस इतना हमें जब ये भुन जाए ना तो इसमें पाउडर मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है, एक चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं आधा चम्मच, क्योंकि लाल मिर्च मैंने टमाटर में भी पीसा है तो मिर्च आप यहाँ टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिएगा। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद हो तो मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा दीजिएगा। थोड़ा सा एक दो सेकंड के लिए इसको तेल में भून लेंगे। उसके बाद से जो प्याज टमाटर और हरी मिर्च का मैंने पेस्ट बनाया था वो मसालों में हम ऐड कर देंगे। और यहाँ देखिए लहसुन अदरक मैं भूल गई थी तो ऊपर से मैंने डाल दिया है उसका पेस्ट। अगर आप जब डालना होगा ना तो जब मैंने प्याज डाला था उसी टाइम प्याज जब भून जाए तो डाल के उसमें भून लीजिएगा। मैं भूल गई थी इसलिए मैंने बाद में डाला है। देखिए मसाले अच्छे से भून चुके हैं, इसमें पानी ऐड कर देते हैं। तेल मैंने कम डाला था इसलिए साइड साइड से नहीं दिख रहा है।
तो अब इसमें पानी डाल देते हैं हम, डाल के इसको उबाल आने का वेट करते हैं। जब उबाल आ जाएगा तो सिर्फ इसमें आलू डालेंगे, parwal को अभी नहीं डालेंगे। और आलू को हम पाँच से सात मिनट तक पका लेंगे। जब आदू, आलू आधा गल जाएगा तब हम इसमें parwal ऐड करेंगे। देखिए इसको मैंने सात मिनट पका लिया है। अब उसमें ऊपर से मैंने parwal डाल दिया है और जो प्लेट में तेल लगा था ना उसको भी डाल देंगे धो के पानी से इसमें, और इसको मिक्स करेंगे। और मिक्स करके देखिए इस तरीके से ये जो मैंने ख़ास चीज़ें बनाई थी जिसमें काजू, बुरादा और खसखस का पेस्ट था वो डाल देंगे इसमें। और ये आधा गल चुका है आलू, इससे इस parwal का टेस्ट इतना अच्छा बढ़ जाता है कि आप खाएंगे ना एक बार तो हर बार इसी तरीके से आलू और parwal ki sabji बनाएंगे। इस मसाले की वजह से बहुत ही टेस्टी बन जाता है ये, अगर आप इसमें इसको शामिल कर देंगे तो। थोड़ा सा कटोरी को धो के मैंने पानी भी डाल दिया है और इसको अब हम खूब अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे ग्रेवी में। इससे इसमें थिकनेस भी आएगा और टेस्ट भी इसका बिल्कुल बढ़ जाएगा इस सब चीज़ों से। और ढक के इसको हम अब पूरी हंड्रेड परसेंट इसको पका लेंगे। आधा जब पका था तब मैंने हर चीज़ को डाला था। अब ये देखिए ग्रेवी मैंने अपने हिसाब से रखा है। और इस अब इसमें मैंने चार चम्मच इमली का आ, पानी डाल दिया है। इसको मैंने सूख करके रखा था इमली को, और धनिया पत्ती बारीक काट के डाल देंगे और इसको मिक्स करेंगे। इससे थोड़ा सा ये हल्का खट्टापन भी लगेगा टेस्ट में और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। ये देखिए सब्ज़ी अच्छे से रेडी हो चुकी है। इसको मिक्स कर देते हैं हम और मिक्स करके दो मिनट बाद इसे हम सर्व करेंगे। बहुत टेस्टी बनती है, तो एक बार इस तरीके से ट्राई कीजिए। और देखिए चलिए सर्व कर लेते हैं इसको। ग्रेवी आप यहाँ अपने हिसाब से रख सकते हैं। मुझे रोटी से खाना है तो मैंने इसे थोड़ा सा इसको गाढ़ा ही रखा है, और अगर आपको चावल से खाना है तो थोड़ा सा इसमें और पानी ऐड करके ग्रेवी को पतला कर लीजिएगा। चावल, रोटी, पराठे, नान, हर चीज़ से ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो एक बार इस तरीके से आलू और parwal की recipe को बनाइए। मुझे पूरा उम्मीद है बहुत पसंद आएगी आप सबको। और वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कर दीजिए, दूसरों को शेयर भी कर दीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा। और पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो इस तरीके से मैंने आलू और parwal की recipe को कुछ नए तरीके से बनाया है इसे, और इन सब चीज़ों से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है, खाने में बहुत टेस्टी लगता। हर बार इसी तरीके से बनाएंगे। चलिए अभी इजाज़त चाहती हूँ, फिर मिलूँगी इंशाअल्लाह दूसरी recipe के साथ। तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़।